नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो Crick Fantasy. यहाँ पर मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूँगा, जो आपको एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में मदद करेगा। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, लिंक के थ्रू आप हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं पीएसएल का ट्वेंटी मैच जो खेला जाने वाला है लाहौर कलंदर और मुल्तान सुल्तान के बीच में गद्दाफी स्टेडियम लाहौर पर, फोर्थ मार्च सात बजकर तीस मिनट पर। बिफोर दिस टूर्नामेंट इन दोनों के बीच में अभी तक तेरह मुकाबला खेला जा चुका था, जिसमें से वो रिकॉर्ड आप देख सकते हो। और इस टूर्नामेंट में क्या हुआ था, इस टूर्नामेंट में लाहौर ने इस टूर्नामेंट में इन दोनों के बीच में एक मैच खेला जा चुका था, जिसमें से वो मैच लाहौर ने ओन किया था। और उस मैच में स्टार प्लेयर कौन-कौन था आप देख लेते हैं। उस मैच में लाहौर की तरफ से स्टार प्लेयर था फ़खर जमान ने 66 रन की एक नॉक खेला था। उसके बाद बेग ने भी 32 किया था, हुसैन तलत ने 20 प्लस एक, एक ट्वेंटी के ट्वेंटी रन किया था और एक विकेट चटका था। उस मैच में मैंने हुसैन तलत के ऊपर prediction दिया था कि इसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है, आप बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। फिलहाल बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको डिसेंट पॉइंट देकर गया। उसके बाद शाहीन अफरीदी ने एक विकेट और जमान खान ने एक एक विकेट चटकाया था। उस और मुल्तान की तरफ से रिजवान ने 75 रन की एक आउटस्टैंडिंग बारी खेला था। शान मसूद ने 35, डेविड मिलर ने 25, उस्मान मीर और ईशानुल्लाह ने दो दो करके और आखिर हुसैन ने एक विकेट चटका था। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। गद्दाफी स्टेडियम पर जो पिच रहता है वो जनरली बैटिंग सरफेस रहता है, बैट्समैन के लिए थोड़ा ज़्यादा फेवरेबल रहता है। आपने पिछले दो मैच पे देखा था कि स्कोर बहुत ही हाई स्कोरिंग आपको देखने को मिला और बाउंसी विकेट रहता है, जो हार्ड लेन को, जिस बॉलर ने हार्ड लेन को हिट करता है उसको थोड़ा बाउंस मिलता है और पे, पेस होने की वजह से उसको विकेट भी मिलता है। मैंने पिछले मतलब पिछले पहले मैच से ही बोल रहा था कि गद्दाफी स्टेडियम पर हैरिस रऊफ बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। फिलहाल हैरी, हैरिस रऊफ ने दो मैच में चार विकेट चटका दिया था, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि हैरिस रऊफ गद्दाफी स्टेडियम पर बहुत ही इंपॉर्टेंट हो, पिक होने वाला है। इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेला जा चुका है, जिसमें से पहले मैच में दो सौ इकतालीस फोर्टी वन रन हुआ था, उसके बाद दो सौ, उसके बाद वन फोर्टी एट, बहुत ही हाई स्कोरिंग पिछले दो मैच में देखा था, लेकिन पिछले मैच में वन फोर्टी एट हो गया था, थोड़ा लो स्कोरिंग देखने को मिला, लेकिन इस मैच में शायद रन देखने को मिल सकते हैं आपको। और विकेट फॉल की बात करें तो पहले मतलब पिछले मैच में सत्रह, उससे पहले सत्रह, उससे पहले मैच में बारह विकेट गिर चढ़ा, जिसमें से पेसर ने पिछले मैच में नाइन विकेट चटका था और स्पिनर ने चार विकेट चटका था। इस नाइन विकेट में से हैरिस रऊफ का ही तीन विकेट था।
आप देख लेते हैं लाहौर की playing eleven, possible playing eleven with recent form. Lahore ने अभी तक छः मैच खेल चुका है, जिसमें से पाँच मैच ओन किया है और एक मैच हार गया है। लाहौर अभी टेबल पर नंबर वन पोजीशन पर है। फ़खर जमान के साथ आपको बेग को ओपनिंग करते हुए देखने को मिलेगा। फ़खर जमान ने पिछले मैच में चार रन पर रन आउट हो गया था। उसके अलावा फ़खर जमान ने मतलब ठीक ठाक स्कोर आपको करके दिया था। उसके बाद बेग ने बेग ने काफ़ी कभार ठीक ठाक किया है, काफ़ी कभार फ्लॉप हो गया, मतलब डिसेंट परफॉर्मेंस करके दिया। अब्दुल्ला शफीक का परफॉर्मेंस ठीक ठाक भी है। उसके बाद सैम बिलिंग्स काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, फिलहाल पिछले मैच पे तो कोलैप्स कर गया था अब लाहौर का टॉप ऑर्डर, इसीलिए इन इन चारों का परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिलेगा आप, आपको। उसके बाद सिकंदर राजा ने पिछले मैच में सेवेंटी वन रन की एक परफेक्ट नॉक खेला था, जिसके थ्रू लाहौर ने वो मैच ओन कर गया था और उस मैच में सिकंदर राजा ने मैन ऑफ द मैच भी हो गया था। उसके बाद हुसैन तलत है, हुसैन तलत बैटिंग बॉलिंग शायद पिछले मैच में बॉलिंग नहीं किया और इस साल हुसैन तलत का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं है। हुसैन तलत से मेरा कुछ ज़्यादा उम्मीद था, लेकिन मतलब इस साल उतना दिखा नहीं पाया। उसके बाद डेविड वाइसी है, डेविड वाइसी का ये फॉर्म है, आप चाहो देख सकते हो। उसके बाद राशिद खान, राशिद खान काफ़ी शानदार फॉर्म में है और इस मैच में भी विकेट चटकाते हुए आपको देखने को मिलेगा। शाहीन अफरीदी ने पिछले दो मैच से विकेट लेस किया था, मतलब जब भी वो लाहौर गद्दाफी पर पिछले मैच मतलब एक बार ही पाँच विकेट चटका था, लेकिन दो दो बार विकेट लेस चल गया था। और हरीश रॉफ, हरीश रॉफ मतलब गद्दाफी स्टेडियम पर बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि वो मैंने बोला ही था कि हार्ड लेंथ को हिट करता है और हैरिस रॉफ का जो पिच का जो लेंथ होता है ना, वो ज़्यादातर शॉर्ट ऑफ लेंथ बॉल करता है, वो हार्ड लेंथ को टारगेट करता है, इसीलिए हैरिस रॉफ को विकेट चटकाने का मतलब मौका ज़्यादा मिलता है। उसके बाद जमान खान है, जमान खान का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो अफरीदी के साथ हैरिस रॉफ और जमान खान आ सकता है और डेथ में यही तीनों बॉलर आता है जनरली। डेविड वाइसी कभी कभार आ जाता है डेथ में। आप देख लेते हैं मुल्तान सुल्तान की possible playing eleven with recent form. Rizwan के साथ आपको मासूद को ओपनिंग करते हुए देखने को मिलेगा। रिजवान कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी मतलब अच्छा फॉर्म में है और कंसिस्टेंसी आपको स्कोर करके देता है, इसलिए रिजवान मास्टर पिक होगा आपके लिए। आप चाहो तो मासूद को भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद रोसो है, रोसो पिछले मैच मैच को छोड़ के बहुत ही शानदार फॉर्म में था। उसके बाद डेविड मिलर जब भी बैटिंग मिलता है तब भी मतलब अच्छा खासा स्कोर आपको करके देता है, इसलिए डेविड मिलर मतलब ऑलवेज एक इंपॉर्टेंट पिक होता है। उसके बाद खुशदिल शाह का परफॉर्मेंस कुछ ठीक ठाक नहीं है। अनवर अली को आप ट्राई कर सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देगा। उसके बाद उस्मान मीर पिछले मैच में विकेट लेस किया था, लेकिन उससे पिछले मैच में हर मैच पे एक दो तीन करके विकेट चटका था।
उसके बाद कार्लोस ब्रैथवेट का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं है, एक सिर्फ एक ही मैच में विकेट मिला था। उसके बाद आखिल हुसैन का ही सेम है, ठीक ठाक नहीं है। उसके बाद अब्बास अब्बास अफरीदी ने काफ़ी अच्छा फॉर्म दिखा है अपना पिछला मैच को छोड़ के, हर मतलब हर हर मैच में ही दो दो चार के विकेट चटका था। उसके बाद ईशान उल्लाह का फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी शानदार फॉर्म है, बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है। और अनफॉर्चुनेटली इसको अंडर नाइनटीन जो पाकिस्तान का जो टीम है उसमें मौका नहीं मिला, ठीक है। उसके ओपनिंग बॉलर की बात करें तो अब्बास अफरीदी के साथ ईशान उल्लाह और अगर मोहम्मद इलियास खेल खेलते हैं तो मोहम्मद इलियास भी आ सकते हैं। डेथ में अब्बास अफरीदी के साथ कार्लोस ब्रैथवेट और ईशान उल्लाह। Dream eleven team wicket keeper section से आपको मोहम्मद रिजवान मिल जाएगा। सैम बिलिंग्स भी है, सैम बिलिंग्स को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। फिलहाल सैम बिलिंग्स विकेट कीपिंग से कुछ पॉइंट देगा और अच्छा खासा स्कोर भी आपको करके दे सकता है, इसलिए Sam Sam Billings important pick होने वाला है। उसके बाद राइले रूसो है, राइले रूसो को ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद फ़खर जमान है, फ़खर जमान को तो मास्टर पिक होगा आपके लिए। डेविड मिल उसके बाद डेविड मिलर है, आप चाहो तो डेविड मिलर को ट्राई कर सकते हो। फिलहाल मैं मासूद के जगह डेविड मिलर को ही पिक करने वाला हूँ। बेग भी है, बेग अच्छा खासा मतलब स्कोर आपको करके दे दे सकते हैं। और मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ, ये जो मैच पीएसएल का भी चल रहा है ना, ये बहुत ही अभी रिक्सी होने वाला है। किसको छोड़ के किसको पिक करूँ, मतलब बहुत ही कंफ्यूजिंग है। कभी भी मतलब कुछ भी हो जाता है, कभी भी मतलब कौन सा प्लेयर कब परफॉर्मेंस कर देगा, कुछ मतलब prediction नहीं, अनप्रेडिक्टेबल हो गया थोड़ा। आप तो बॉलिंग सेक्शन से तो किसको छोड़ के किसको पिक करने वाले हो, इस मतलब इसमें से बहुत ही आपको कंफ्यूजन होने वाला है। फिलहाल मैं आपको बता दूंगा कौन सा प्लेयर आपको चलने वाला है आज, ठीक है। उसके बाद आप अब्दुल्ला शफीक को ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से फ़िलहाल सिकंदर राजा मुझे नहीं लगता है इस मैच में चलने वाला है। उसका रीज़न क्या है, अगर सिकंदर राजा को आप कब पिक कर सकते हो, जब लाहौर की टॉप ऑर्डर में से किसी किसी दो तीन प्लेयर को ड्रॉप करते हो, मतलब मान लीजिए शफीक को ड्रॉप कर दिया क्या सैम बिलिंग्स को ड्रॉप ड्रॉप कर दिया, फिर आप सिकंदर राजा को ले सकते हो, नहीं तो आप सिकंदर राजा को ड्रॉप कर सकते हो। फिलहाल मैं शफीक और सैम बिलिंग्स को पिक कर लिया तो फिर मैंने सिकंदर राजा को नहीं पिक करने वाला हूँ। डेविड वैसी को आप चाहो तो पिक कर सकते हो, ये बॉलिंग से आपको कभी भी विकेट चटका के दे सकते हैं। और अनवर अली मुझे लगता है इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये बैटिंग भी करता है और बॉलिंग भी करके देता है और काफ़ी अच्छा खासा बॉलिंग कर लेता है। हुसैन तलत से मुझे मतलब उम्मीद बहुत ज़्यादा था, लेकिन वो बहुत ही निराश कर दिया मुझे, इसलिए हुसैन तलत को मैं फ़िलहाल नहीं पिक करने वाला हूँ। कार्लोस ब्रेथवेट का भी सेम एक ही मैच में विकेट चटका था, नहीं मिला। उसके बाद राशिद खान मास्टर पिक होगा, ईशानुल्लाह मास्टर पिक होगा। बॉलर में से बहुत सारे टैलेंटेड मतलब बॉलर है, आप किसको छोड़ के किसको पिक करूँ ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है।
फिलहाल शाहीन अफरीदी दो मैच में विकेट लेस गया है। इस मैच में शायद विकेट चटकाने को मौका मिल सकता है, लेकिन इस पिच के ऊपर हैरिस रऊफ काफ़ी मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए मैं हैरिस रऊफ को पिक करने वाला हूँ। और अब्बास अफरीदी हर मैच पे विकेट चटकाते आ जा रहा है, काफ़ी शानदार फॉर्म में है, इसीलिए मैं अफरीदी को पिक करने वाला हूँ। इसके अलावा उस्मान मीर भी है, उस्मान मीर भी काफ़ी अच्छा फॉर्म में है और जमान खान कभी भी आपको गुच्छे में विकेट चटका के दे सकता है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये मैच बहुत ही रिस्की होने वाला है। आप ग्रैंड लीग के ऊपर फोकस कीजिए इस मैच में, स्मॉल लीग को आप चाहो तो स्किप कर सकते हो और नहीं तो इन्वेस्ट थोड़ा कम कीजिए। फिलहाल अब हैरिस रऊफ और आफरीदी ये दोनों इम्पोर्टेंट पिक होने वाला है। ये होने वाला है मेरा dream eleven team. Captain vice captain की बात करें तो आप फ़खर जमान को कैप्टन कर सकते हो, राशिद खान को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो और रिजवान तो सभी के पास होगा ही कैप्टन, डिफ़ॉल्ट कैप्टन रहने वाला है। आप कुछ अलग अलग करने चाहता हो तो रोसो को कर सकते हो, हैरिस रऊफ को कर सकते हो, नहीं तो आप ईशानुल्लाह को कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।